बारा अगस की दुनिया भर में विश्वहास्री दिवस के तौर पर पहचान है इस बार हाथियों की सुरक्षा के लिहाज से मनाय जाने वाला ये दिन कोरोना काल का शिकार है दरसल इस बार हाथियों के चारे पर भी संकट मनरा रहा है जैपुर के आमेर फोर्ट में हाथियों पर सवारी करने वाले टूरिस्ट गायब है इसी तरह जहां भी नीजी दोर पार हाथियों का इस्तमाल होता है वहाँ पर आमधनी ठप होने से इनके लिए बड़ी समस्या हो गई है लेकिन थाईलैंड में परेटकों के ना आने से एलिफेंट पार को बंद करना पड़ा और हाथियों को जंगल में छोड़ना पड़ा जो इनका प्राकरतिक निवास है अब जानवरों के अधिकारों के लिए काम करने वाली संस्थाओं ने भी हाथियों को नीजी हाथों से जंगल में छोड़ने की मुहीम को तेज कर दिया है ज़्यादा रोबस्ट ट्रेनिंग और जंगलों में ज़्यादा पानी और घास और बांबू और बाकी सारे तैयार करना खाद दिया कि यह उसका उपाया है और वो हम करने के लिए प्रतिबद्दा है हाथ यह जंगली जानवर है उसे जंगल में होना चाहिए ना कि सिटी में लोगों के अंटेटेंग्मेंट के लिए यह तो हुई कोरोना की वज़ा से हाथियों पर आई संकट की बात लेकिन जंगल में जाकर भी यह जानवर सुरक्षित नहीं दरसल इसके शरीर में लगे ये खुबसूरा दाथ इसके दुश्मन है और इसका सालाना अवैत कारोबार 2000 करोडों रुपए का है वाइड गोल के नाम से मशूर ये हाथी के दाथ 500 से 1200 डॉलर प्रतिक किलो का बिकता है 20 साल पहले हाथी के दाथ के कारोबार पर रोक लगने के बावजूद हर साल सेकडो हाथी इस हाथी दाथ की वज़ा से शिकारियों के हाथों मारे जाते हैं इस हाथी दाथ पर बैन बे असर है और इसको पूरी तरह से आमल में लाने की मांग वाइल्ड लाइफ से जुड़ी संस्थाए कर रही है हमारे यहां पर बहुत ही अच्छे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन लोज हैं आइवरी ट्रेड भी बेन है पट इसके बावजूद भी इलीगल रूप से आइवरी ट्रेड होता है और आइवरी के लिए एलीफेंट के जो जो है इलीगल रूप से उनको मारा जाता है और उनके जो दांद होते हैं उनसे बहुत तरह हैं के प्रोटक्ट बना करके मार्केट में बेचे जाते हैं तो यह सब को बंद करने की जरूरत है और इसके लिए हमको लगता है कि थोड़ा इंफोर्स्मेंट अच्छी तरह से करना पड़ेगा और लोगों को भी समझना पड़ेगा कि उनका इसमें एक अहम रोल है अगर हाथियों को बचाने के उपाएं नहीं किये गए तो अगले 15 साल में हाथियों के अस्तित्व पर संकट आ सकता है जापान में हाथी दात की बिक्री की अनुमती एशियाई हाथियों की जिन्दगी परभारी पड़ रही है अफ्रीकी हाथी दान के मुकाबले एशियाई हाथियों के दातों को परसनल स्टैम के तौर पर तरजी दी जाती है इसके अलावा बढ़ते शेहरी करण से भी एशिया में हाथियों का प्राकृतिक निवास कम हो रहा है भारत में रेल हाथियों की मौत होना आम बात है इसके साथ ही टूरिस इंडस्ट्री में हाथियों के इस्तमाल का भी विरोध हो रहा है क्योंकि वहाँ पर इनके साथ लगातार अत्याचार हो रहा है